ओके, तो हमारा 42 वाला जो चैप्टर था जिसमें हमने होवरेबल Dropdown एक मेनू बनाया था, हमने वो कंप्लीट कर लिया है। अब ये जो 42 चैप्टर जो नेक्स्ट चैप्टर है, मैं इसमें आपको बताता हूँ कि अगर आपको कोई Dropdown Menu जो है वो किसी Navigation Bar के अंदर बनाना है, मतलब एक Navigation Bar रहेगा और उसके अंदर एक Dropdown Menu रहेगा बहुत सुंदर सा, तो हमको वो कैसे क्रिएट करना है, क्योंकि क्या है हम उसको लिंक पे नहीं करेंगे, हम उसको बटन पे करेंगे, ठीक है। जो हमने की ये जो होवरेबल Dropdown Menu हमने बनाया था इस पे हमने किया था, ठीक है। तो फटाक से इसकी कोडिंग स्टार्ट करते हैं और मैं आपको लाइव दिखाता हूँ एक बहुत सुंदर सा सी एस एस बना के, और आप इसको कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। एक स्टैंडर्ड साइज़ बनाएंगे, स्टैंडर्ड प्रोसेस बनाएंगे ताकि आप सीधे कॉपी पेस्ट कर सको, ठीक है। तो आ जाता हूँ मैं हमारे 42 tutorial पे और इसको नाम दे देते हैं Dropdown Menu, ठीक है, Dropdown Menu नव बार ऐसे कर देता हूँ, ठीक है, डॉट html। अपनी बॉयलर प्लेट ले आते हैं जल्दी से और नीचे आ जाता हूँ। देखो आ, मैं क्या करने के मूड पे हूँ मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि ये हमारा आ, पेज है, ओके, ये हमारी स्क्रीन हो गई। तो ये एक मेनू लेंगे हम और इस मेनू में मैं दो से तीन लिंक दे देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया होम, है ना, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ न्यूज़, और यहाँ पर एक अबाउट या कोई और सेक्शन बना लेता हूँ इस एरिया पे, या इसको मैं Dropdown कर दूँगा ऐसे Dropdown. और यहाँ पे ना एक फॉन्ट ऑसम से एक आइकन ले लेता हूँ और जब इसको क्लिक करेगा कोई तो यहाँ पर एक फिर से हमारा मेनू ओपन हो जाएगा, तीन चार जितना हम देना चाहते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एक स्टैंडर्ड मेनू हो गया जो कि इनसाइड Navigation Bar के अंदर रहेगा, ठीक है। ये हमारा Navigation Bar है। तो इसकी कोडिंग जो करनी है वो कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। सबसे पहला काम है हमारा एक डिवीज़न टैग लेना, ठीक है, क्योंकि डिवीज़न के अंदर डिवीज़न के अंदर डिवीज़न है इसमें, है ना। एक आपका मेन डिवीज़न हो गया, उसके अंदर एक और डिवीज़न हो गया जिसके अंदर हम लिंक्स करेंगे, और तीसरा डिवीज़न हो गया बटन के अंदर की जो लिंक्स हैं उसके लिए। तो ये एक डिवीज़न है, तो मैं इसको नीचे कर देता हूँ और क्योंकि मुझे इसमें सी एस एस करना है तो मैं इसकी एक क्लास डिफाइन कर देता हूँ पहले ही, और इसकी क्लास दे देता हूँ नव बार, ठीक है। और अब इसके अंदर मैं अपना हाइपर लिंक दे देता हूँ, दो हाइपर लिंक दूंगा बटन से पहले, एक होम का दूंगा और एक न्यूज़ का दूंगा, ठीक है। तो इसको मैं ब्लैंक कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ होम, और फिर एक हाइपर लिंक ले लेते हैं, इसको ब्लैंक करके यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ न्यूज़।
ठीक है। और एक काम करते हैं, एक बार जाते हैं डिज़ाइनिंग पार्ट पे और देखते हैं ये कैसा दिख रहा है। 42 है ना ये, 42 drop down navigation bar, okay ये आ गया बन के, ठीक है। अब यहाँ पे ना थर्ड वाले में हम एक डीआईवी लेते हैं और उसके अंदर ना हम बटन लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ फिर से एक डिवीज़न टैग ले लेता हूँ और इसको भी मैं क्लास डिनोट कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसमें भी थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा, है ना, थोड़ा सेट करना पड़ेगा इसके डिस्प्ले को। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ Dropdown, ओके। और एक काम करते हैं, यहाँ पर एक बटन ले लेते हैं, है ना, और उस बटन को मैं क्लास दे देता हूँ क्योंकि मैं इसमें भी चेंजेस करूँगा। इसको दे देता हूँ drop button, drop B T N दे देता हूँ, ओके। और इस बटन का नाम दे देता हूँ Dropdown, ओके। और देख लेते हैं कैसा दिख रहा है, ठीक है। ये आ गया बन के, हमारा डी आई वी नीचे आता है तो ये सेम आ गया, हम इसको सी एस एस से चेंज कर लेंगे। अब इस Dropdown के बाजू में यहाँ पे ना मुझे एक, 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 एक कुछ Dropdown टाइप का आइकन जो होता है ना, वो आइकन चाहिए। तो मैं जाता हूँ फॉन्ट ऑसम पे वापस और वहाँ से निकाल लेता हूँ। तो जो ये tutorial मेरा पहली बार देख रहे हैं उसे हो सकता है कन्फ्यूज़न हो जाए कि ये फॉन्ट ऑसम क्या है। तो मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ कि आपको अगर लोकली कोई आइकन को स्टोर नहीं करना है, क्योंकि खोजना पड़ता है ना गूगल पे आइकन्स बहुत सारे, तो अगर आपको लोकली स्टोर नहीं करना है और आप कहीं से फेच करना चाहते हो तो हम एक एक्सटर्नल सी एस एस देंगे और उस एक्सटर्नल सी एस एस से आइकन को फेच करेंगे। तो उसके लिए ये एक साइट है, बहुत सारी साइट होती है, जैसे हम गूगल अगर मैं करूँ अभी आ, तो और यहाँ पे मैं लिख दूँ कि वेब आइकन्स ऐसे लिख दूँ तो देखो बहुत सारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये वेब आइकन्स आ गए, पीएनजी आ गई है ना। लेकिन मुझे ना पर्टिकुलरली ये एक साइट होती है फॉन्ट ऑसम, मुझे इसका डिस्प्ले प्रॉपर्टीज़, इसकी कैटेगराइज और इसका यूज़र फ्रेंडली इन्वायरमेंट थोड़ा सा पसंद है, तो मैं इसको ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। तो जब आप फॉन्ट ऑसम में जाओगे तो सबसे पहले स्टार्ट फॉर फ्री करना, ठीक है। और यहाँ पे देखो एक आपको ईमेल आईडी के लिए पूछेगा, इस ईमेल आईडी को यहाँ पर आपकी जो भी ईमेल आईडी है उसको डालना और सेंड किट कोड का बटन जो है ये क्लिक कर देना। तो जब आप आ, आ, क्लिक करोगे ना तो एक इंस्टेंटली वेरिफिकेशन ईमेल चला जाएगा आपके पास, और उसके बाद एक सेकंड ईमेल आएगा जिसमें कि एक किट बन के आता है, मतलब एक लिंक होती है, ठीक है। और वो लिंक कैसी दिखती है मैं आपको बता देता हूँ। मैंने बनाया हुआ है और मैंने लिंक को ना अपने इस सी एस एस पे सेव किया हुआ है। ऐसी एक लिंक होती है, ठीक है, ये वाली लिंक। इस लिंक को हमको यहाँ से कॉपी करना है, मतलब जो ईमेल आएगा उससे कॉपी करके ना आप बस क्या करना, यहाँ पर जाके लिंक सी एस एस करना, ठीक है, और स्टाइल डॉट सी एस एस को बाय डिफ़ॉल्ट से हटा के आप इसको बस पेस्ट कर देना। और मैं आप लोगों के लिए वर्ड वेब कर देता हूँ ताकि ओवरऑल सब कुछ शो हो जाए, ठीक है। तो अब जब आप लिंक कर दोगे ना एक्सटर्नल सी एस एस, तो देखो क्या होगा, यहाँ पर से अब आप इनकी जितने भी आइकन्स हैं इन वेबसाइट पे, उस आइकन्स की क्लास के साथ में, एलिमेंट के साथ में आप उसको पिक कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने अभी लिंक कर दिया। अब लिंक करने के बाद मैं जाता हूँ आइकन्स पे, और आइकन्स पे ये six point one one, five point one, one five point four something बहुत सारे वर्जन्स होते हैं। तो मुझे क्या है, ये जो लेटेस्ट वर्जन है ना, ये मुझे पसंद नहीं है। नो डाउट इसमें आइकन्स अच्छे अच्छे हैं, लेकिन ये कैटेगराइज वाइज दिखाता नहीं है अच्छे से जैसा मुझको चाहिए, प्रॉपर टाइम टेकिंग है। तो मैं क्या करता हूँ ना, पुराना वर्जन हमेशा प्रीफर करता हूँ। ऑल वर्जन पे आप जाओगे तो देखो 4.7.0 एक होगा नीचे में, ये देखो 4.7.0। मैं ये 675 फ्री आइकन पे क्लिक करता हूँ और ये देखो बहुत सुंदर सा कैटेगरी वाइज ये बन के आ जाता है, ठीक है। आपको आईडी कार्ड का आइकन चाहिए, ग्रेव का आइकन चाहिए, पॉडकास्ट का आइकन चाहिए, एंकर, एस्ट्रिक, जो आइकन चाहिए वो आप यहाँ से ले सकते हो। तो जो आइकन मुझे चाहिए ना, वो एक समझ लो Dropdown है। तो मैं एक काम करता हूँ, सर्च करता हूँ डाउन, कुछ ना कुछ दिखाएगा। देखो डाउनलोड का आ गया, एरो डाउन आ गया, वॉल्यूम डाउन आ गया, ठीक है। और ये देखो कैरेट डाउन, इस टाइप का रहता है ना Dropdown में जनरली आइकन, तो हम ये वाला आइकन ले लेते हैं, ठीक है। ये आइकन लेने के लिए मुझे क्या है, इसके एलिमेंट को क्लास के साथ में यहाँ से कॉपी करना पड़ेगा। और कॉपी करके, क्योंकि मैंने अब अपना एक्सटर्नल स्टाइल शीट जो है वो लिंक कर दिया है, तो मैं जस्ट यहाँ पे Dropdown पे जाऊँगा, इसके जस्ट बाजू में यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा इसको। और डिज़ाइनिंग पार्ट में जब आप जाओगे तो देखो ये यहाँ पे शो हो गया, ठीक है। ये बहुत सुंदर सी चीज़ें रहती है, आप एक्सटर्नल सी एस एस यूज़ करोगे तो बहुत मज़ा भी आएगा आपको। ओके, तो ये हमारा समझ लो बटन वाला हो गया। अब एक और काम करते हैं, अब इसके नीचे का हमको Dropdown चाहिए है ना, जो 2 से 3 लिंक हम देंगे, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, फिर से एक डिवीज़न टैग बना लेते हैं, ठीक है। और मैं इसको भी क्लास दे देता हूँ क्योंकि मुझे इस पर भी थोड़ा सा कुछ चेंजेस करने रहेंगे, तो मैं इसको कर देता हूँ Dropdown कंटेंट, ठीक है, Dropdown कंटेंट ये क्लास बना देता हूँ। और इसके डिवीज़न टैग पे मैं दे देता हूँ 2 से 3 लिंक, है ना। एक लिंक बनाता हूँ, इसका टारगेट ब्लैंक कर देता हूँ और इसको दे देता हूँ लिंक 1, ठीक है। अब मैं नीचे आता हूँ, फिर हाइपर लिंक लेता हूँ, टारगेट को ब्लैंक कर देता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ लिंक 2। फिर एक सौ हाइपर लिंक लेता हूँ, तीन ही हम बनाते हैं, ठीक है। और 3 से आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा कि ये कैसा वर्किंग कर रहा है, क्योंकि सी एस एस भी करूँगा इसलिए मैं 3 ले रहा हूँ। लिंक 3, ठीक है, ये मैंने 3 बना दिया, ये देखो बन के आ गया है ना यहाँ पे। तो लगभग लगभग जो हमारा HTML का स्ट्रक्चर था ना, ये तो लगभग कंप्लीट हो गया। अच्छा, इसको सेट कर देते हैं।
रुको, इसको प्रॉपरली सेट कर देता हूँ मैं तो अच्छा दिखेगा। और हम्म, ठीक है, तो इस HTML का जो स्ट्रक्चर था लगभग हमारा जो हमको बनाना था वो तो हमने यहाँ पे बना लिया। अब आते हैं सीधे स्टाइल पे, ठीक है, क्योंकि इसमें सारा का सारा खेलना CSS का है, तो बहुत सुंदर सा दिखेगा ये मेनू। तो देखो सबसे पहले जो मेरा फेवरेट है, मैं क्या करता हूँ हमेशा बॉडी का चेंज करता हूँ फॉन्ट वगैरह, तो मैं फिर वही करूँगा बॉडी, और इसको कंडीशन दे दूँगा कि जो तुम्हारा फॉन्ट है, है ना, फॉन्ट फैमिली जो है, ये फॉन्ट फैमिली को तुम कर दो एरियल वाली, ये वाली, ठीक। तो ये देखो ये चेंज हो गया थोड़ा सा, आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो जो भी आपको फॉन्ट फैमिली लेनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मुझे एरियल पसंद है तो मैं ये यूज़ कर लिया। अब आ जाओ बॉडी, बॉडी को अब छोड़ दो, बॉडी को छोड़ के अब आते हैं हमारे पहले वाले क्लास में। पहला वाला क्लास कौन सा था, नव बार, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ डॉट नव बार और इसको दे देता हूँ कंडीशन। तो सबसे पहली कंडीशन मैं इसको देता हूँ कि भाई तुम्हारा जो बैकग्राउंड कलर है, है ना, उसको थोड़ा सा तुम ब्लैक कर दो। ये वाला ब्लैक नहीं, मैं थोड़ा सा ग्रेइश टाइप का ले लेता हूँ। तो मुझे उसके लिए यहाँ से जाके इसको सेट करना पड़ेगा। तो आई थिंक ये थोड़ा सा ठीक है, है ना, एक बार देख लेते हैं। हाँ ये ठीक है, ठीक है। और ओके ये हो गया। अब एक काम करते हैं, अब आते हैं इसकी लिंक पे, होम और न्यूज़ पे, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, डॉट नव बार, और इसकी जो हाइपर लिंक है मतलब ए हो गया हमारा। अब इस पे हम कंडीशन ये दे देते हैं कि सबसे पहला काम जो है आप फ्लोट लेफ्ट हो जाओ, ताकि आप बिखरो मत इधर उधर, ठीक है। तो ये देखो Dropdown चला गया ऊपर, ठीक है। और अभी हम ये वाले DIV पे काम कर रहे हैं ना, होम और लिंक वाले में, Dropdown पे काम नहीं कर रहे हैं या इस DIV पे काम नहीं कर रहे हैं, इस पे कर रहे हैं, ठीक है। तो फ्लोट लेफ्ट हो गया। और एक काम करता हूँ, बाय डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो फॉन्ट साइज़ है इसको 16 px सेट कर देते हैं, ताकि ये कहीं पर भी अलग अलग ब्राउज़र में अलग अलग तरीके से शो मत हो। बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू 16 ही है, लेकिन हमने आ, उसको कंफर्म कर दिया कि इससे ऊपर या नीचे आप ब्राउज़र के हिसाब से शो मत करना, ठीक है। अब ये लिंक का कलर चेंज कर लेते हैं, कलर को मैं कर देता हूँ वाइट, ठीक है। तो ये सुंदर सा दिखेगा, ये देखो हो गया। अब आ जाता हूँ मैं, ओके ये हट गया है ना हमारा, तो ओवरफ्लो को हिडन कर देता हूँ मैं यहाँ पे, ओवरफ्लो और हिडन, ओके आ गया। तो और नीचे आ जाता हूँ अब, और ये हो गया। अब एक काम करता हूँ कि टेक्स्ट डेकोरेशन को हटा देता हूँ। तो जो लाइन है नीचे वाली, ये जो लाइन दिख रही है लिंक वाली, ये लाइन हट जाएगी। टेक्स्ट डेकोरेशन को मैं कर देता हूँ नन, तो ये आ गया अब थोड़ा सा मेनू की तरह जैसा दिख रहा है, ठीक है। और इसकी पैडिंग सेट कर लेते हैं और इसका टेक्स्ट अलाइन तो सेंटर कर लेते हैं पहले, ताकि जब बड़े में थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। और इसकी पैडिंग सेट कर देता हूँ, रुको, पी ए डी डी, ठीक है। पैडिंग मैं कर देता हूँ टॉप बॉटम फोर्टीन कर देता हूँ, हम्म, और सिक्सटीन कर देता हूँ लेफ़्ट राइट, और इसको सेव करता हूँ। तो ये देखो, ये अब प्रॉपर एक मेनू के जैसा आ गया है ना। हमने एक्चुअल में अभी तीन चार सौ पाँच सौ परसेंट जूम किया है मैंने, ताकि आप लोग को दिखा पाऊँ, तो है ना। तो मैं ऐसे कर देता हूँ अभी इसको टू हंड्रेड परसेंट पे, और ये हो गया। अब इस पर एक बार आम, इसका होवर चेक कर लेते हैं, होवर सेट कर देते हैं। तो पहले एक काम करता हूँ, इस पर भी वर्किंग कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर उसका होवर चेक करेंगे। तो जो हमने इन दोनों पे दिया हुआ है प्रॉपर्टीज सी एस एस की, वो हमको इन पे भी इम्प्लीमेंट करनी पड़ेगी। तो मैं आता हूँ नीचे, और नौ बार के बाद अब मेरा ड्रॉप डाउन वाला डी आई वी था, तो मैं अब ड्रॉप डाउन की क्लास यूज़ करता हूँ। तो ड्रॉप ड्रॉप डाउन, ओके, और इस पे दे देता हूँ कंडीशन कि सबसे पहला काम आप तो फ्लोट हो लो, फ्लोट हो लो लेफ़्ट पे, ताकि आप भागो मत इधर उधर, ओके। और दूसरी चीज़, इसका भी ओवरफ्लो हिडन कर देता हूँ, क्योंकि नहीं तो फिर ये वहाँ से हट जाएगा। जैसे अभी पहला वाला मेनू हटा था ना, सब मेनू, तो वो भी हट जाएगा। तो मैं उसको हिडन ही कर देता हूँ फ़िलहाल तो, ताकि हमको बाद में प्रॉब्लम ना हो। और ये हो गया। अब एक काम करता हूँ, इसका जो मैंने बटन लिया था ना ड्रॉप डाउन का, ये वाला अंदर का, इस बटन पे वर्किंग करते हैं, क्योंकि देखो इसमें बॉर्डर वॉर्डर ये सब दिख रहा है, है ना, और ये मेनू के जैसा दिख नहीं रहा है, तो इसको थोड़ा प्रॉपरली इसको भी सेट कर लेते हैं। आम, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, डॉट ड्रॉप डाउन, ठीक है, और ड्रॉप डाउन का जो ड्रॉप बटन है, ड्रॉप बी टी एन, ये जो हमने ये वाली क्लास दी थी, ठीक है। और इस पर हम कंडीशन दे देते हैं कि पहले तो आप अपना फ़ॉन्ट साइज़ जो है वो बाकी के जैसा कर लो, हमने उसमें सिक्सटीन दिया था ना, तो इसको भी हम सिक्सटीन दे देते हैं। सेव कर देता हूँ, ओके, ये बराबर हो गया, देखो छोटा था ये। और ठीक है, और क्या हमने देखा था बॉर्डर है ना, तो ये जो बॉर्डर है, ये जो दिख रहा है, इसको नन कर देते हैं और इसका आउटलाइन भी सेट कर देते हैं। तो बॉर्डर जो है मैं उसको कर देता हूँ नन, और इसका जो आउटलाइन है, आउटलाइन को भी कर देता हूँ नन, ठीक है। अब ये देखो थोड़ा सा आ गया प्रॉपरली। अब मुझे क्या करना है, इसका जो बैकग्राउंड है ना वो सेट करता हूँ, बैकग्राउंड को इनहेरिट कर देता हूँ, तो यहाँ से मैच हो जाएगा ये। तो जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड कलर, ठीक है, बैकग्राउंड कलर को मैं कर देता हूँ इनहेरिट, ओके, ये मैच हो गया और Dropdown जो है वो ब्लैक में हो गया है, तो इसके कलर को हम वाइट सेट कर देते हैं और पैडिंग भी देख लेते हैं इसकी। तो इसका मैं पहले कलर सेट कर देता हूँ, कलर इसका वाइट कर देता हूँ। ओके, अब आ गया प्रॉपरली। और इसकी पैडिंग भी सेट कर देते हैं। हमने क्या दिया हुआ था पैडिंग में, फोर्टीन सिक्सटीन दिया हुआ था, है ना, फोर्टीन टॉप बॉटम और सिक्सटीन लेफ्ट राइट। तो अब ये प्रॉपर, ओके, प्रॉपरली सेट हो गया, बहुत बढ़िया। अब थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है। और हमने ऊपर में एक और क्या लिया था, फॉन्ट, एक काम करता हूँ ना, इसकी फॉन्ट फैमिली भी मैं सेट कर देता हूँ। फॉन्ट फैमिली भी सेट करके इसकी एरियल कर देता हूँ या फिर इनहेरिट कर देता हूँ, तो ये बैक से जो है वो ले लेगा। ओके, हम्म, और इसको इधर खिसकाएंगे तो इस चीज़ इसका मार्जिन भी मैं ज़ीरो कर देता हूँ। मार्जिन मैं ज़ीरो कर देता हूँ क्योंकि मुझे पता है प्रॉब्लम आएगी आएगी आगे कुछ ना कुछ, उससे अच्छा पहले से ही सेट कर लो, ज़्यादा अच्छा है। अब नीचे आ जाते हैं और ड्रॉप बटन के बाद में अब Dropdown कंटेंट में आते हैं, ठीक है, जो हमने बनाया था। तो उससे पहले ना ये हमारा बन के रेडी हो गया है, तो मैं होवर पे आ जाता हूँ, होवर पे काम कर लेता हूँ, या पहले इस पे कर लेता हूँ, रुक जाओ, पहले कर लेता हूँ इस पर, किस पे, Dropdown बटन पे। तो ये Dropdown है ना, तो drop D R O U D R O P और drop down content C O N T E N T, यही है, हाँ यही है Dropdown कंटेंट। तो Dropdown कंटेंट में पहला काम तो मैं करता हूँ जो मुझे हटाना पड़ेगा वो है इसकी डिस्प्ले को नन। लेकिन मैं डिस्प्ले नन करूँगा तो क्या होगा, वो हट जाएगा पूरा, है ना, ठीक है, डिस्प्ले नन हो गया। और पोजीशन को मैं एब्सोल्यूट कर देता हूँ, पोजीशन को मैं एब्सोल्यूट कर देता हूँ, ओके ठीक है। और ये लिया नहीं, सी ओ एन है, क्योंकि मुझे ध्यान है ये हट जाना चाहिए। यस, ये हट गया, तो मुझे इसको हटाना पड़ेगा ताकि मैं अपनी कोडिंग कर पाऊँ। दो मिनट के लिए मैं इसको ना आ, कमेंट वो कर देता हूँ। और अच्छा, मैंने पोजीशन भी एब्सोल्यूट की हुई थी ना, तो मैं इसको भी दो मिनट के लिए कमेंट आउट कर देता हूँ और पहले बाकी कोडिंग कर लेता हूँ डिज़ाइनिंग वाली, ठीक है, तो हम अच्छे से कर पाएंगे फिर। अब एक काम करता हूँ, इसका जो बैकग्राउंड कलर है ना उसको मैं आ, कुछ वाइटिश टाइप में कर देता हूँ। तो एक होता है एफ नाइन वाली जो चीज़ें होती है, मैं उसको करके देखता हूँ। बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर और ये जो बिज कलर है ये भी अच्छा है, इसी को ले लेते हैं, है ना। तो ये ठीक है, मैं अभी इसको हटाऊंगा तो ये प्रॉपर वर्किंग करना शुरू कर देगा। Drop down content, drop down content, ठीक है, ये क्लास तो ले रहा है प्रॉपरली। हम्म, और एक काम करता हूँ, इसकी मिनिमम वेट भी सेट कर देता हूँ। मिनिमम विड्थ मैं कर देता हूँ, नन करूँगा तो वो आ, हट जाएगा, तो मैं इसको ना वन फिफ्टी पी एक्स कर देता हूँ ताकि यहाँ पर जो बॉक्स बने वो सेट हो जाए, बॉक्स बने। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, बॉक्स शेडो भी ले लेता हूँ। ये एक नई प्रॉपर्टी है, आपने शायद अभी नहीं देखी होगी, बॉक्स शेडो, है ना। मैं आ, इसमें ना हमको सब कुछ चारों जो होते हैं, मतलब आ, हमारा टॉप, राइट, बॉटम और लेफ्ट, हमको चारों की प्रॉपर्टी सेट करनी पड़ती है। ठीक है, तो बॉक्स शेडो क्या है मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक्चुअली मैं क्या करने वाला हूँ, देखो अभी मैं पोजीशन को एब्सोल्यूट कर देता हूँ, पहले इसको मैं वो करता हूँ, ठीक है, ये देखो, और मैंने जब इस पर क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे ये बन के आ रहा है, आपको दिख रहा है, ये देखो नीचे छोटा सा है ना। मैं एक काम, रुको, इसको मैं पहले आपको बताता हूँ ये क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। इसको मैं पहले ना कर देता हूँ रेड, ताकि आप लोगों को दिखे। देखो ये दिख रहा है ना, ठीक है। तो आम, इसका मैं कलर ना चेंज करूँगा, मैं अभी इसका कलर ऐसे नहीं चाहता हूँ, मैं होवर में जब आएगा ना तब मैं चाहता हूँ इसका कलर रेड। तो मैं क्या करता हूँ, इसको कुछ और दे देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, लेकिन दिखता रहे, ब्लू कर देता हूँ, ठीक है, ताकि ये दिखना चाहिए कि क्या हो रहा है इसमें। और वन फिफ्टी पी एक्स हो गया। बॉक्स शेडो को ना, क्योंकि मैं इसको रेड लूँगा तो मैं अभी यहाँ पे इसको ब्लैक कर देता हूँ ताकि ये शो हो। तो यहाँ पे मैं इसको लेता हूँ सबसे पहले तो पहला वाला ज़ीरो, उस पर हमको कुछ नहीं चाहिए, और राइट पे हमको चाहिए लगभग एट पी एक्स, और बॉटम पे हमको चाहिए लगभग सिक्सटीन पी एक्स, और इधर हमको चाहिए ज़ीरो, ठीक है। और इसका एक कलर डिसाइड कर देता हूँ, उसको कर देता हूँ ब्लैक। तो ये शेडो बन के देखो आ गई नीचे में, है ना, और सुंदर सी ये शेडो बन के आ गई है। अब इसको इससे लिंक करना है कि इस पर कोई होवर करे तो ये ओपन हो, है ना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो एक मिनट इसको मैं कंप्लीट कर लेता हूँ, और इसका जो जेड इंडेक्स है इसको मैं कर देता हूँ वन, ठीक है। और <laughs> ब्लू है ना ये, ठीक है, इसको तो हम सेट कर लेंगे। अब आते हैं इसकी लिंक पे, ठीक है, कुछ लगेगा आगे तो मैं उसमें फिर से सेट कर लेता हूँ। अब मैं आता हूँ इसी की लिंक पे, तो डॉट Dropdown कंटेंट, ठीक है। और इसकी जो हाइपरलिंक है उस पर हम ये कंडीशन देते हैं कि सबसे पहले जो तुम्हारा फ्लोट है ना, इसको तुम लेफ़्ट ना करके भैया नन करो, नहीं तो तुम भागोगे और हमको नहीं चाहते अपन भागे तुम उसके नीचे, ठीक है। ये देखो ये छोटा हो गया, मस्त सुंदर सा दिख रहा है अब। और अब एक काम करता हूँ, इसका जो कलर है ना, इसका कलर मैं कर देता हूँ ब्लैक, क्योंकि मैं बैकग्राउंड कलर को रेड करूँगा और होवर को मैं करूँगा नहीं, हाँ होवर को मैं रेड करूँगा उसके बैकग्राउंड को, और इसको करूँगा लाइट में। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ और कलर को कर देता हूँ ब्लैक, सबसे पहला काम, मुझको वाइट नहीं चाहिए। और अब जाता हूँ यहाँ के बैकग्राउंड पे और इसको अब कर देता हूँ ये ब्लीच, ये था ना, हम्म, ठीक है। ये देखो आप आ गया बन के, ओके, ऐसे ही चाहिए था मुझको। और अब इसकी पैडिंग सेट कर लेते हैं। जो पैडिंग है, पैडिंग मैं कर देता हूँ बारह सोलह कर देता हूँ, बारह और सोलह, तो ये अच्छा दिखना चाहिए, हाँ ठीक है। और नीचे आ जाओ, टेक्स्ट डेकोरेशन तो इसमें है नहीं फ़िलहाल अभी, तो कोई दिक्कत नहीं है हमको, है ना। डिस्प्ले को मैं ब्लॉक कर देता हूँ इसके, DIS डिस्प्ले ब्लॉक, तो ऐसे आ गया ये प्रॉपरली, ठीक है। और इसको इस पूरे को उठा के लेफ़्ट में ले जाते हैं इधर पे, तो थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, टेक्स्ट लाइन और इसको कर देता हूँ लेफ़्ट, ओके, ये आ गया है ना। अब हम होवर वाला काम कर लेते हैं इस पे, ठीक है। तो यहाँ से शुरू करते हैं सबसे पहले। तो हम क्या करेंगे, यहाँ जाता हूँ नीचे और यहाँ पे पहले तो जो नौ बार वाला था है ना, नौ बार का ए हाइपरलिंक, और उस पर जब मैं कोई होवर करूँ तब एक ये हो गया, ठीक है। और दूसरा देखो, जैसे आपको कोई भी दो अलग-अलग एलिमेंट पे या दो अलग-अलग क्लास पे, तीन अलग-अलग क्लास पे एक ही प्रॉपर्टी देनी है ना, तो आप कुछ इस तरह से कॉमा लगा के बीच में वो उन दोनों क्लासेस का नाम जो है वो डिफाइन कर सकते हो और उसकी जो सब क्लास है वो भी डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे देखो मैंने अभी नौ बार का हाइपरलिंक पे होवर दिया। अब मैं क्या करूँगा, अगला जो Dropdown वाला क्लास था उसका होवर सेट करूँगा। तो जस्ट मैं यहाँ पे कॉमा दे दिया हूँ और कॉमा के बाद में अब यहाँ पे Dropdown कर देता हूँ, ठीक है, Dropdown. अब इस पर कोई होवर करेगा, ठीक, तो H O V E R hover हो गया, ओके। और इसी के कोई जब ड्रॉप बटन पे कोई काम करेगा, ये ड्रॉप बटन पे, ठीक है, तब वहाँ पे ये कंडीशन आ जाएगी कि भाई तुम्हारा जो बैकग्राउंड कलर है इसको तुम रेड कर दो। ये मैंने एक जस्ट दिया, ओके। ये देखो अब सुंदर सा दिख रहा है यहाँ से स्टार्टिंग पे, है ना, एक बहुत सुंदर सा मेनू दिख रहा है अब, ठीक। अब मैं क्या करता हूँ कि आ, इसका बैकग्राउंड कलर भी सेट कर देते हैं, इसका बैकग्राउंड कलर भी सेट कर देते हैं। तो मैं उसके लिए जो मेरा आ, जो कंटेंट था, कंटेंट का जो होवर था, मतलब डॉट Dropdown कंटेंट, ठीक है, और इसका जो आ, लिंक है, मतलब ये वाला, इस पे लिंक पे, ओके, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, हाँ लिंक पे ओवर, ठीक है। तब यहाँ पे जो कंडीशन बनेगी वो ये बनेगी कि जो तुम्हारा बैकग्राउंड कलर है उसको तुम कर दो, एक होता है जिसको हम कहते हैं ट्रिपल डी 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 डी, ठीक है, यही रख लेते हैं या फिर ब्लेज ही रख लेते हैं, है ना। आ, देखो ये दिख रहा है ना अभी आपको प्रॉपर, तो इसको मैं थोड़ा सा और डार्क कर देता हूँ ताकि जो है ये ऐसा कर देता हूँ, ठीक है। तो अब ये देखो दिख रहा है, है ना, अब ये प्रॉपर इस शेडो से भी मैच हो रहा है, ओके, ठीक है। मैं रेड नहीं किया जानबूझ के, रेड में मुझको जम नहीं रहा है थोड़ा सा, ठीक है। और इसको भी ना, और एक काम करते हैं, Dropdown hover को और प्लस जो Dropdown कंटेंट है इसको किसकी प्रॉपर्टी अपन सेट करके ब्लॉक कर देते हैं इसके डिस्प्ले को, तो थोड़ा सा और ये बढ़िया हो जाएगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, डॉट Dropdown, ठीक है, और इस पर कोई होवर करता है तब, और उसके जो Dropdown कंटेंट हैं, ठीक है, Dropdown कंटेंट, अब इन दोनों को की जो डिस्प्ले प्रॉपर्टी है ना, इसको मैं कर देता हूँ ब्लॉक, डिस्प्ले ब्लॉक, ओके। अब ये प्रॉपर सेट हो गया, हाँ अब अच्छा दिख रहा है, ठीक है। तो गाइज होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमने इसको कैसे बनाया। अब देखो मैं इसके डिस्प्ले को नन कर देता हूँ। अब अगर डिस्प्ले मैंने नन कर दिया, अब ये हाइड हो जाएगा, जो हमारा सब मेनू था ये हाइड हो गया। अब ये होम, न्यूज़ और ये जैसे मैंने क्लिक किया ये ओपन हो गया, ठीक है। देखो प्रॉपरली ये मेनू जो है हमारा डिज़ाइन हो गया है। अब आप यहाँ पे जो कलर और देना चाहते हो वो आप दे सकते हो, रेड देना चाहते हो आप रेड दे देना, है ना। तो कुछ इस तरीके से आप जो है एक Dropdown Menu बना सकते हो एक Navigation Bar के अंदर में, और इसको मैंने बहुत ही स्टैंडर्डाइज तरीके से बनाया है। तो आप इसको अगर अच्छा लगेगा आप और केवल सी एस एस पे काम करना चाहते हो, आप इसको कॉपी पेस्ट कर लेना अपने साइट पे या जहां आपको यूज़ करना है, और बस सी एस एस पे वर्किंग कर लेना। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अभी ये गलती हुई है, कुछ लोगों ने मेरे को मेल किया था कि सर आपका कोड रन नहीं करता है हमारे सर्वर पे। तो देखो उसने गलती क्या करी थी, जब मैंने चेक किया उसने ना सी एस एस को कॉपी नहीं किया था, उसने केवल HTML structure को कॉपी किया था। तो जब आपको मैं परमिशन दे रहा हूँ ना कि आप यूज़ कर लो, और आप समझ भी रहे हो वीडियो में जाके कि कैसे CSS और HTML आपस में इंटरलिंक है, तो यार इतनी बड़ी गलती मत करो कि आप कॉपी करके CSS पार्ट को छोड़ दो। <laughs> ठीक है, आपका जो ऑलरेडी स्टाइल शीट बना हुआ है ना, वो स्टाइल शीट में आपको बस ये जो CSS दिया हुआ है ये CSS को पेस्ट करना है। और हाँ, अगर कोई क्लास उसमें कॉन्फ्लिक्ट होती है, जैसे नौ बार की एक और क्लास हो सकती है, अगर वो कॉन्फ्लिक्ट होती है तो आप केवल HTML structure पे जाके उस क्लास को यहाँ से चेंज कर लेना। ठीक है, चेंज करके उसकी लिंक जो है वो एक्सटर्नल CSS पे दे देना, ख़त्म, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और एक्सटर्नल CSS पे कॉपी करने के लिए बस आपको क्या करना है, ये इंटरनल CSS आपने लिखा है, आपको स्टाइल वाला पार्ट छोड़ना है, बस यहाँ से लेकर यहाँ तक को कॉपी कर लो बस, और कॉपी करके एक्सटर्नल शीट पे पेस्ट कर दो, तो आपका HTML by default काम करना स्टार्ट कर देगा। ठीक है, आप ऐसे कर लेना। तो गाइज़ आपको होप ये चैप्टर समझ में आ गया होगा, हमारा Dropdown Menu Bar जो हमने बनाया है Navigation Bar के अंदर पे। ठीक है, तो अब फटाक से बढ़ते हैं अपने नए tutorial की तरफ। ओके, चलो।